तो आज 5 अगस्त है आज मैं आपको एक रिमाइंडर दे दू कि जिन लोगों ने भी 69th BPSC का फॉर्म नहीं डाला है उसमें CDPO भी है आपको आज last day है फॉर्म डाले का प्लीज याद करके फॉर्म डाल दीजेगा पहले आपने registration करना है registration में कोशिश कीजेगा कि आप अपने अधार कार्ड का ही नंबर दें क्योंकि अधार कार्ड के अलावा अगर आप कोई भी अपना ID proof देते हैं जैसे कि driving license या फिर आप अपना voter eye card देते हैं तो उसमें आपको 200 रुपे extra लगेंगे form का जतना पैसा है उससे 200 रुपे और extra लगेंगे इसके अलावा आप एक साफ सुतरे जगा पर बैठेगा जहां पर पीछे एक color का background हो ठीक है क्योंकि आपको live photo खीचना है फिर से याद दिला दिया जाए कि आपने ऐसा नहीं है कि photo जो है वो upload करना है ठीक है signature आपको upload करना है English or Hindi में और आपको documents जो की 100 KB से कम होने चाहिए तो दो documents upload करने हैं आपने पहला document हो जाएगा आपका 10th का 10th का जो certificate है 12th और 12th का नहीं करना है graduation का करना है ठीक है इसके अलावा अगर आपको एभी चीज claim कर रहे हैं जैसे कि आप अगर reservation category से हैं तो आपको वो सारे certificates भी upload करने हैं इसलिए आप लोग अपने सारे certificates जिस भी system में आप form भर रहे हैं ,उसमें आपका category वालत certificate होना चाहिए 10th का certificate होना चाहिए graduate का certificate होना चाहिए English और Hindi में आपका signature होना चाहिए registration के बाद आपको form filling करनी है, form filling करने के बाद आपको payment करना है, payment में हो सकता है कि थोड़ा बहुत server का issue हो, तो आप थोड़ा सा patience रखके payment कीजेगा, सिर्फ card से payment हो रहा है, debit card है या credit card से payment हो रहा है, तो यह चीज़ clear हो गई, साथ ही साथ एक और बात समझ लिजे कि जितने, जैस तो जितने भी आपने, आप जितना वाट भी tick करेंगे, जैसे कि आपका अगर male categories हैं, आप general तो 600 रुपए एक form का है, तो आप जितने टिक करेंगे, उतने बाद 600 रुपए add होगा, आप female हैं, आपको 1500 रुपए VPSC के लिए लग रहा है, आप CDPO भी देना चाहती हैं, तो 300 अगर आप और भी categories के जैसे चार हैं, टोटल चारो एक्जाम अगर आप eligible हैं, और आप चारो एक्जाम देना चाहते हैं, तो 1500 और 1500 और 1500 यानि कि 600 रुपए लगेगा, अगर लड़के को 600 रुपए लगेगा, अगर चारो दे रहे हैं, clear हो गया है, ठीक है, understood, तो ये आपका टोटल रहेगा, categorization, हाँ, girls का free नहीं होता है, 1500 रुपए लगते हैं, form भड़ने में, right, तो अब हम class को start करें, 1800 लगा है तुम्हारा, तो 1800 लगा होगा क्योंकि तुमने तीन form भड़े होंगे, है न, और अगर आप अधार काट के अलावा कोई भी और document देंगे, तो 200 रुप लगेगा, तो hopefully आपको form से related और कोई issue नहीं होगा, कुछ बच्चे जो हैं, वो एक-दो में से पूछे थे कि वो physically disabled category में डालना चाहते हैं, तो कौन सा select करें, तो बच्चे यह जब आप form भड़ेंगे न, तो उसमें जो आपको most probable option देखेगा, उसी के recording आपको select करना है, लेकिन अगर form filling का date or extend होगा, तो मैं आपको उसके बारे में detail में बता दूँगी, ठीक है, चलिए, तो अब class को start करते हैं, आज हमारा first week complete होता है August का, तो August जहां पे एक तारिक से लेके चार तारिक चार दिन, आज पांचवा दिन है August का, और देखो इतना जल्दी जल्दी यह महीना भी complete होने वाला है, और अगले महीने आपका examination है, और examination देखें, आपकी seriousness पर सब कुस depend करता है, अगर आप इसको करो या मरो वाले situation में लेके जाएगा, तो बिलकुल examination हो जाएगा, क्योंकि throat cut competition है, आप अगर बहुत seriously, और ऐसा नहीं कि time कम है, ठीक है, अभी भी मल कर लेते हैं, तो examination निकलेगा, first week हमारा complete हो गया है, first week में जो relevant questions है, जो कि statement based questions है, जहां से question आने की probability है, मैं ज्यादा दराज statement based question ही, आपको revise करवाओंगी, कोई भी नया question नहीं है, आपको बस सही सही answer देना है, starting के कुछ questions आपको नए लगेंगे बस, तो class को start करते हैं, पोल आपके साथ है, ठीक है, पोल आपका start हो जाएगा, आपको comment section में सिर्फ ABCD तक type करना है, जैसे पोल start होता है, जैसे वो बोल वाला होना शुरू होगा, आप ABCD type करेंगे, तब आपका नाम आएगा, ठीक है, तो ready, steady, go, class को start करते हैं, यहां पे उसके पहले मैं आपको दो ती जीज़ बता दू, map and news को लेकर कैसे mapping, जैसे mapping को लेकर बहुत सारे बच्चे परिशान है, कि mapping कैसे आएगा, तो देखें, mapping कैसे आता है, आप से पूछा जाएगा, जोहनिस बर्ड किस country में है, simple सा question है, जोहनिस बर्ड किस country में क्यों पूछा जाएगा आप से, क्योंकि संद्रवा समिट है, और जो emerging economies है, उसमें BRICS, हमने एक pattern बनाया है, BRICS, और BRICS की meeting होती है हर साल, या तो ब्रजील में होगी, रश्या में है, इंडिया में है, चाइना में है, इस बर साउथ आफ्रिका में है, साउथ आफ्रिका में है, यानि कि सोलावा कहां होगा, ब्रज में होगा, फिर अठारवा कहां होगा, भारत में होगा, फिर चाइना, फिर साउथ आफ्रिका में 20 वा होगा, आप समझ रहें, ये BRICS के pattern पे ही इसकी meeting होती है, ठीक है, इसके अलावा, साउथ आफ्रिका एक ऐसा देश है, जो कि आफ्रिका के सबसे साउथ में है ये देश है ना, और यहां पे बहुत सारे अलग-अलग तरहा के ecosystem है, और जो चीज news में रहता है, वो है इसका Kruger National Park, तो अगर question को tough करना है, तो अब से पूछा जा सकता है कि Kruger National Park recently in news, ये news में कहां से आया, तो आप बताएंगे कि ये news में कहां से आया, ये South Africa के Johannesburg में है, और ये news में इसलिए है क्योंकि हमारा BRICS का पंदरवा मीटिंग कहां पे होने वाला है, ये आपका Johannesburg में होने वाला है, जहां पे हमारे प्रधान मंतरी, यहां पे Kruger National Park है, ये जाएंगे, तो अब आप समझे कि mapping कैसे करवाया जाता है, mapping ऐसे होता है कि news में कभी भी कोई चीज आएगा तो हमने उसको ध्यान से देख कर, map में उसको देख लेना है, ये Africa का map है, ये South Africa है, South Africa यहां पे देखिए, इसके important cities है, Durban है, उसके बाद यहां पे Port Elizabeth है, Cape Town, आपने सुना Cape Town, ये Good Hope जो है, Cape of Good Hope यहां से ही आया था, अच्छा Cape of Good Hope का story आपको पता है, जब आप NCRT History पढ़े ये Class 8 की, तो आपको पता चलेगा कि हमारे देश में European आने वाले थे, सबसे पहले, Partholomeo Dias पहुंचे थे यहां तक, और इन्हों ने नाम दिया था इस जगा का Cape of Storm, Cape of Storm यानि कि तुफान का ये जगा है, और ये बहुत demoralizing था, क्योंकि यहां तक पहुंचने के बाद काम दिया तो ये काफे demoralizing हो गया, बाकी कोई यहां आना नहीं चाहता था, बार्थियो लोमियो डियास के बाद, लेकिन फिर पोर्तोगल वस वेरी इंथूजियास कि उनको घोजना ही था इंडिया को, क्योंकि आपको पता है कि लैंड रूट बंद कर दिया गया था, उसक कि वसको डिगामा इसी केप से यहां से वहां पहुंच जाते हैं, तो पोर्तोगल के राजा ने इसका नाम Cape of Good Hope रखा, ठीक है, तो Cape Town यहां पे है, ठीक है, इसके बाद आप मुझे एक और चीज़ कमेंट सेक्शन में बताएंगे, थोड़ा सा अवेर रही हैं, दो महीने ब पूछेगा तो क्या बताईएगा, ठीक है, साउथ आफरिका का अगर आपसे कोई कैपिटल पूछेगा, तो क्या बताईएगा, इसके अलावा एक और बात ध्यान रखेगा, कि लिसोथो, लिसोथो एक ऐसा देश है, जो पूरी तरहा से साउथ आफरिका के अंदर ही है, य BPSC के questions पे तो हम हमेशा बात करते हैं और BPSC एक ऐसा pattern follow कर रहा है जो कि Central Examination की और जाता है जो कि UPSC का pattern है अगर अब दो साल से UPSC के pattern को देखेंगे तो नहीं question बहुत tough नहीं पूछा जा रहा है हम उसको tough नहीं कह सकते हैं question कैसा पूछा जा रहा है question basic knowledge में थोड़ा सा भूस के पूछा जा रहा है ठीक है जो basic जो general knowledge होता है उसके ही depth में पूछा जा रहा है जैसे कि एक question था कि कौन सा आसा जानवर है जो की एक लकड़ी का इस्तमाल करके पेड के बीच में से लकड़ी को वो ऐस tool इस्तमाल कर रहा है ठीक है और पेड में उस tool को डाल रहा है और उससे उसको जो भी खाना है, जैसे कीड़ा, मकौड़ा, इंसेक्स वगेरा, वो खाना है, वो उसको खा रहा है, समझ रहे हैं, यह question आपने देखा था, इसका exact जो statement है, वो भी मैं आपको बता देती हूँ, तो यह question था कि कौन सा ऐसा जानवर है, जो कि लकड़ी का इस्तमाल करके, मतलब जानवर is so intelligent, which of the following, make a tool with a stick to scrap insect from the hole in a tree, और a log of wood, यानि कि लकड़ी के अंदर अगर कोई कीड़ा, मकौड़ा चुपा हुआ है, तो वो एक stick का इस्तमाल करके, उसको एक टूल बनाके, उससे कीड़े खा रहे हैं, यह किस जानवर के बारे में यह question था, है ना, अगर हम options था, sloth bear, sloth bear था, उसके बाद orangotan था, orangotan is a बंदर लाइग of species, fishing cat था और otter था, तो fishing cat जो है, fishing cat है, यह फिर otter है, orangotan है, यह sloth bear है, यह question था, तो यह बहुत basic सा question था, एक paper का article था था हिंदू का, जिसमें orangotan जानवर के बारे में लिखा हुआ था, कि यह बहुत ही intelligent species है, और यह इंसान से भी जादा, कभी-कभी, कुछ incidence में देखा गया है, इसका दिमाग तेश चलता है, और उसने क्या करा, कि उसमें stick लिया, और stick लेकर, वो tool की तरह, उस stick को अस्तमाल करके, और पेड के अंदर जो छेद होते हैं, जिसमें, चीटी, कीरे वग्यरा हुसे राते तो कैसे aware रहना है, अब BRICS की meeting है, पंदरवी meeting है, जोहनिस बर्ग में है, जोहनिस बर्ग के पास कौन सा national park है, यहां से question आ सकता है, तो इस तड़ा का pattern आपको follow करना पड़ेगा, ठीक है, इसके अलावा आप देखिए, जो next बताने वाले हैं, हम mapping को लेकर, वो है North Sea, North Sea कहा पे हैं, और क्यों news में हैं, तो अभी आपको पता है कि Russia, Ukraine की लडाई हो रही है, और Russia से कोई भी oil और gas नहीं लेना चाता है, तो UK के जो प्राइम मिनस्टर है, रिशी सुनाक, उन्होंने 100 से जादा license दे दिये हैं, किस चीज के लिए, तो oil और gas का exploration करने के लिए, खोज करन ये North Sea में, autumn का जो season चल रहा है, यहां से इसको शुरू किया जाएगा, इसका main reason क्या है, क्योंकि आपको पता है कि UK के पास भी production कम हो चुके हैं, UK के पास जो domestic production था, ये कम हो गया है, साथी साथ export भी कम हो गया है, और हम खुद भी चाहते हैं, कि 2050 तक दुनिया जो है, वो zero carbon emission तक पहुंच जाए, यानि कि अगर हम carbon dioxide का उत्सरजन कर रहे हैं, तो उतने ही carbon dioxide को environment absorb कर पाए, उतना ही हम उत्सरजन करें, है ना, तो इसलिए North Sea News मेरा, North Sea कौन सा जगा है, Great Britain, Denmark, Norway, Germany, Netherlands, Belgium, France, ठीक है, तो इन सब के बीच में पढ़ता है North Sea, अब हम लोग मैप भी देखें अग है, एक Continental plane having a very low depth, ठीक है, Continental plate क्या होता है? कि आपको पताए कि जो पूरा Earth है, वो Continental और Oceanic plates का बना हुआ है. oceanic plate की density जादा होती है continental plate की density कम होती है क्योंकि continental plate जो है वो सियाल का बना हुआ है silicon और aluminium का बना हुआ है और oceanic plate किस चीज का बना हुआ है oceanic plate सीमा का बना हुआ है silicon और magnesium का बना हुआ है तो silicon तो दोनों में है aluminum और magnesium को अगर आप compare करेंगे तो magnesium का density ज़ादा होता है जिसके कारण oceanic plates की density ज़ादा होती है और जब हम continental plate की बात करे हैं तो यहाँ पर epic sea है ठीक है तो यही northern sea, north sea जो है वो इसी continental shelf पर है यहाँ पर आप देखेगा तो ज़ादा दर shelf अब continental shelf क्या होता है जब continent और ocean के बीच में हम आते हैं तो यहाँ पर एक धलान हमको देखेगा ठीक है तो यह जो धलान है हलका सा धलान इसको हम shelf कहते हैं जब यह one degree तक का यह धलान होता है जब यह धलान बहुत ज़ादा बढ़ जाता है तो इसको हम slope कहते हैं और ज़ादा दर जो हमारे पास fossil fuels हैं जो हमारे लिए जरूरी तत्वे हैं वो आपको continental shelf में मिलेंगे ठीक है तो जब आप Bombay High की बात सुनते हैं Bombay High आपने सुना होगा ना Bombay High जहां से आप Oil का Exploration करते हैं तो What is Mumbai High? जब हम Arabian Sea की तरफ जाएंगे भारत का ये Coast है और हम Arabian Sea की तरफ जा रहे हैं तो थोड़ा सा जो धलान है वहीं पे Mumbai High है तो जितने भी धलान है जो Continental Shelf वाले धलान है वहीं से हमको Fossil Fuel मिलता है क्यों? क्योंकि पुराने जमाने में यही तो हुआ होगा कि जितने भी Animals हैं जो भी Plants हैं उनका वो जाके Continental Shelf में उनका Degradation हुआ है और उसी से तो Coal और Petroleum निकलता है तो अब हम Northern Sea के बारे में देखेंगे यह क्या करता है Atlantic Ocean को English Channel इसके South में है और Norwegian Sea इसके North में है तो Atlantic Ocean को Connect करता है अब North Sea यह रहा आपके सामने यहां पे आप देखेगा South में यह English Channel है South में English Channel है और North में आप देखे Norwegian Sea है ठीके Norwegian Sea है और English Channel है ये बीच में North Sea है तो इसको Norwegian Sea Atlantic Ocean से connect करता है North में और English Channel इसको Atlantic Ocean से connect करता है South में तो ये आपका North Sea News में रहता है क्यों News में है क्योंकि UK के Prime Minister ने कह दिया है कि अब हम North Sea में exploration करेंगे North Sea में exploration करने का मतलब है कि इसके जो Continental Shelf है यानि कि कोई ऐसा पार्थ जो की Continent का पार्थ है और समुदर की ओर जो धलान शुरू होता है एक डिगरी से उसको हम Continental Shelf कहते हैं clear है guys तो इस तरह से map news में आते हैं आपसे पूछा जाएगा straight of Dover किस को connect करता है या किस को अलग करता है straight का मतलब क्या होता है जल की संधी यानि कि देखें North Sea और English Channel के बीच में पतला सा जल का line है है ना तो यह क्या है straight है जल संधी है और यह क्या कर रहा है यह France और England को separate कर रहा है right France और England को separate कर आप सुनते होंगे कि लोग France से तैरते हुए England चले जाते English Channel पाड़ कर जाते हैं तो इस तरह से आपको map देखते रहना है और map is a very very interesting portion अगर आप ध्यान से map को देख रहे है फिर आपकी kuril islands भी news में है आप से पूछा जाएगा kuril island recently in news यह कहां पे पड़ता है ठीक है तो यह Russia आपको दिख रहा है यहाँ पे आपको Japan के islands दिखेंगे यहाँ पे आप देखे Japan है ठीक है Sea of Japan है यह आपका Japan हो गया यह Russia हो गया यह कुडील island हो गया यह Pacific Ocean हो गया यह कामचेट का Peninsula हो गया ठीक है कामचेट का Peninsula किस country का पार्ट है यह Bering Sea है उसके उधर America है तो हमेशा map को देखते रहे है यह Hokkaidu है इसका सबसे उपर वाला horseshoe है फिर Hokkaidu है इस तरह से islands है Japan कितने island का बना हुआ है ठीक है कौन से island में Nagasaki bomb गिरा था कौन से island में Hiroshima bomb गिरा था तो यह सब बहुत सुना सुनाया वाला बात है बस आपको क्या करना है इसके details में जाना है या फिर इसमें जो भी authentic जो concrete information है उसको बांध लेना ऐसे knowledge को बांध के चलना पड़ेगा ऐसे हव हवाई में कि हां वहां से सुन लिए पांच YouTube चैनल देख लिए पांच उसे थोड़ा थोड़ा इंफॉर्म वैसे नहीं होता है आपके पास concrete जानकारी क्या है उससे पता चलेगा और इसके लिए important है revision कर दे रहना ठीक है चलिए फिर आप देखेंगे चाइना भी न्यूस च पिर ब्रह्मोपुत्रा को चाइना में क्या कहते है क्योंकि तिबेट जो है वो इसका पार्ट हो गया है तो इस तरह से जो जो important चीज़े हैं यहां पर कौन सा mountain है टकला मकान desert यहां पर है यह मंगोलिया के साथ border लगाता है है ना इस तरह से आपको देखते रहना होगा map रो मुच्छा गया आप से कि which club football tournament is oldest in Asia and third oldest in the world तो कौनसा आसा tournament हम खेलते हैं football का जो की Asia का सबसे पुडाना tournament है अभी recently मैंने आपको बताया था कि इसका 132 संसकरन हुआ है और दुनिया का यह तीसरा सबसे पुडाना tournament है तो ज्यादार बच्चे answer दे रहे हैं कि इसका answer होगा Durand कब बिल्कुल सही बात है और option number A सही हो जाएगा इसका what is wrong with this pole हां तो यहां पर सारे बच्चों ने answer सही दिया वसीम, योगे, श्रया, मुसकान, गाथा आप सभी का answer सबसे पहले आया है very good चलेंगे अगला सवाल आपके सामने है next question आपसे पूछा जा रहा है पोल स्टार्ट हो चुका है ABCD लिखना शुरू कर दीजे what is the radio frequency seeker used for in missiles तो missile में कौन सा radio frequency seeker होता है देखिए अब चीजे काफी detail में हो रही है missile और rockets को लेकर तो radio frequency seeker जो है या आपसे पूछा जा रहा है क्या इसमें initial phase tracking होता है क्या इसमें mid course phase tracking होता है क्या terminal याने की जहां पे पहुंच जाता है वहां पे phase tracking होता है या intercepting enemy missiles है ये radio frequency terminal बहुत सारे बच्चे बिलकुल सही answer बता रहे हैं proud of you terminal phase tracking टार्गेट tracking system याने की जो radio frequencies होती है वो जब missile वहां पहुंच जाएगा फिर वहां पे उसको track करके missile फुटेगा क्यों न्यूज में रहा क्योंकि रश्या ने mother of all bomb Ukraine पर छोड़ दिया था ठीक है वसीम श्रेया देवान्शू नीधी मुसकान मुसकान भी इदम सही answer दे रही है ठीक है ठीक है नेक्स question हम देखेंगे अगला सवाल है कि भोपाल में भारत के लोग एवं जन जाती अभी व्यक्ति के राष्ट्य मोहतसब उतकर्ष एवं अंतराष्ट्य साहित मोहतसब उनमेश का उधाटन किस ने किया है? पोल आपका, अब मैंने स्टार्ट किया है ठीक है भोपाल में क्या हुआ है? उतकर्ष और उनमेश उतकर्ष किया है? tribal festival है ये नाशनल और अगर हम international literature की बात करेंगे तो हम उनमेश celebrate करते हैं ये भोपाल में celebrate होता है आपको बताना है किसने इसको inaugurate किया है जिन्होंने inaugurate किया है इसके कालन ही इन्यूज में रहा है है ना excellent सब को ये सही बता रहे हैं तो president है हमारी द्रौबदी मुर्मू जी इन्होंने इनको इसको inaugurate किया है और अभिशेग वसीम अमन श्रेया आप सभी का अंसर बिल्कुल सही है चलिए अगला सवाल है कि ये कल काई न्यूज है हमारे cabinet secretary बन गया है कौन क्या अजीट डोवाल हमारे cabinet secretary है क्या रजीव गोबा हमारे cabinet secretary है संजे कुमार मिश्रा है या तपन डेका है ये जारकंड क्याड़ के IS officer है 1982 बैच के और अभी तक जो cabinet secretary है सबसे highest post होता है किसी भी IS officer के लिए इसलिए कहते है कि सही age में बनना चाहिए वना उसके बाद भी competition रहता है तो answer आपको पता है कि राजीव गोबा है इसका answer और वसीम अमन श्रेया करन आपका answer बिलकुल सही है चलेंगे अब कुछ questions है जो हम लोगों ने already कर रखे हैं और इसको हम revise कर रहे हैं revision very important तो tiger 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 बहुत जादे questions हमने tiger पे कर लिये थे this week फिर से सबको revise करना है कितने percent हमने tiger का population बढ़ा दिया है पूछा जा रहा है कि इस बार का जो report आया है जो स्वेम नरेंद्र मोधी जी ने इस report को publish किया है तो सरकारी report के अनुसार भारत के बागों की आबादी कितने प्रतिशत वाशिक वृद्धी दर के साथ 3925 होने का अनुमान है तो वाशिक वृद्धी कितनी हुई है 6.1 percent हुई है 6.1 percent इसका आंसर हो जाएगा what is wrong with this bowl एक second हंजी तो यहाँ पे आप देखेंगे मुसकान, वसीम, सोनम, अमन आपका आंसर बिल्कुल सही है next question आपके सामने है 25 है याद रखेगा Ministry of Environment, Forest and Climate Change है Global Tiger Day हम 29th of July को मनाते हैं उसके बाद 50 साल हो चुके हैं Tiger Project का यह मैसूर से एनाउंस हुआ था नरेंदर मोदी जी ने Tiger Population को Declare कर दिया है और कह रहे हैं कि अब हम बढ़ा चुके हैं अपना Tiger का Population next question poll start हो चुका है पूछा जा रहा है कि एक किताब रिलीज हुई है Dr. A.P. J. Abdul Kalam जी के ऊपर Memories Never Die और Rameshwaram में एक किताब को रिलीज किया गया है आपको बदाना है कि A.P. J. Abdul Kalam one of the most famous and favorite president of India इनके बहुत सारे आपने lectures सुने होंगे जो universities में जाके यह देते है Very motivating आपने कोई book भी पढ़ा है जैसे मैंने Wings on Fire पढ़ा है तो वो भी बताएगा कि आपने इनके द्वारा लिखी की कौनसी पुस्तक को पढ़ा है तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इसका answer क्या है Amit Shah है अमिच Shah ने इस book को release किया है मुस्कान वसीन सोनम खसन किंग गाथा आपका answer बिल्कुल top पे आया है Very good सारे लोग कोशिश करेंगे जल्दी जल्दी answer देने का पहले तो सही और फिर जल्दी तो इस किताब को लिखा किसने है ये भी किताब ये भी आप याद रखेगा कि originally ये किताब जो है वो तमिल भाशों में लिखी गई है उसके बाद इसको अंग्रेजी में translate किया गया है इनकी भतीजी है डॉक्टर नजीमा मराई कायार ठीक है तो इन्होंने ये किताब लिखा है और इसरो के scientist है डॉक्टर वाईस राजन इन दोनों ने मिलकर एपिज अबदुल कलाम पे ये किताब लिखी है आप इसको प्लीज याद रखेगा चलेगा next question आपके सामने है फोल स्टार्ट हो चुका है question आपसे पूछा जा रहा है कि श्रिलंका में athletes national championship हुआ है 2023 का आप बताईए comment section में कि श्रिलंका में ये जो championship हुआ है इसमें भारत ने कुल कितने medals जीते हैं और gold medal कितने जीते हैं आप मुझे कुल बताईए total ठीक है gold medal मत बताईए इसने क्योंकि gold medal total 9 जीते हैं और 9 option में है नहीं 9 तो gold medal है आप मुझे total medals बताईए कितने जीते हैं ठीक है total medals कितने हो गए 14 total है है ना 14 total मुसकान श्रेया हसन सोनम आपका आंसर बिल्कुल top पे है ठीक है बाकी नीचे वाले बच्चों को भी देख ले जारा कौन है नीचे करन है दालो दावलो तुम अपने नाम सही से रखो पहले total gaming fan देख लो यह gaming gaming मत करो 28% tax कटेगा अब आपका पूजा कुमारी ठीक है आपका आंसर बिल्कुल सही है next हम देखेंगे तो यहाँ पे आप देखोगे 9 gold है 4 silver है एक bronze medal है और यहाँ पे हमने कॉलंबो के stadium में इसको जीत लिया है अब यहाँ पे आपका next question शुरू है poll मैंने start कर दिया है ठीक है poll has been started now you have to tell me कि IIP देखें मैंने आपको 1000 दफा समझा दिया है कि हमारे देश में 8 core sectors है और अगर हम कभी भी industry के indexes को नापते हैं तो इसी 8 core sectors के according इसको नापा जाता है आप मुझे बताइए कि कौन-कौन से sectors है जो 8 core sectors में आते हैं क्या refinery products electricity, natural gas और cement इसमें से कौन-कौन से है जो 8 core sectors में आते हैं और इसके अलावा और कौन से sectors है देखें, जाद दरबच्चे कहरें, चारो आते हैं बिल्कुल आंसर सही है कि all four आ जाएगा मुसकान, वसीम, दिवान, शू सोनम, शिप्रा आप सभी का आंसर सही है अकांक्षा का भी आंसर सही है समरीन, ठीक है तो यहाँ पे आप प्लीज इसको याद रखेगा और intermediate goods में ठीक है तो कौन से हो गए refinery products हो गए ठीक है electricity हो गया steel भी है steel भी है ठीक है क्योंकि steel is the backbone of all the industries coal है क्योंकि कभी भी भी हमारे देश में जितने भी energy है वो coal से ही निकलता है crude oil है natural gases है natural gas है cement है और fertilizer है ये आपको रटना पड़ेगा ठीक है कौन सा base year है 2011-2012 का base year है कौन सा ministry है MOSPI है Ministry of Statics Program and Implementation है ठीक है NSO National Statistical Office इस data को release करता है और ये 8 core industry से ही इस 8 core industry से ही हमारे देश में 40.27% इसको ही मिलके हो जाता है ठीक है ये आपके IIP के industries हो गए clear हो गए आपका चलिए next question हमारे सामने है ये fiscal deficit पे है economics का ये question है fiscal deficit पे ये सवाल है पूछा जा रहा है कि fiscal deficit is calculated in absolute terms and percentage of the country's GDP यानि कि क्या fiscal deficit में हम exactly बताते हैं कि हमारा राजकोश्य घाटा कितना है जो नंबर है मालब 5,000 करोड, 6,000 करोड के नंबर हम exact बताते हैं और क्या हम इसको GDP के comparison में बताते हैं कि कितना percent ये हमारा fiscal deficit है first statement है और दूसरा statement है कि fiscal deficit इसलिए बढ़ जाता है क्योंकि हम बहुत जादा spending करते हैं जितना हमको revenue मिला है मालू 100 रुपय हमको revenue मिला लेकिन हमने 2 रुपय जादा खर्चा कर दिया construction पे यानि कि हमने 102 रुपय खर्च कर दिया तो 2 रुपय क्या हो गया मेरा fiscal deficit हो गया GDP मेरे देश का कितना है मालू 100 रुपय है तो 2% मेरा fiscal deficit हो गया तो दोनों ही statement सही है, बहुत obvious सा इसमें है, बाकि बिहार का जो GDP growth rate है वो आपको याद होगा 10.98% है, है ना, बिहार तीसरा सबसे ज़्यादा GDP वाला state बन गया है, top पे आंधरप्रदेश है, राजस्थान second पे है, और बिहार third पे है, ये according to 2022-2023 का हमारा जो economic survey का report है, इसके according ये data है, ठीक है, चलेंगे, तो यहाँ पे आप fiscal deficit देख लो, अपने देश का बहुत जाला बढ़ चुका है, यही news में रहा और आप लोगों सही answer बता दिया, very good, हाँ सही answer, किसने बताया वो तो मैंने देखा नहीं, ठीक है, तो 100% बच्चे बता रहें, मुसकान, वसीम, श सामने है, next question आप से पूछा जा रहा है, कि भारत जो है, वो land border तो लगाता है, बहुत सारे देशों के साथ, है ना, लेकिन, मेरी time border, मेरी time border का मतलब क्या हो गया, कि समुद्र वाला border, वो भी होता है ना, territorial waters, contiguous zone, exclusive economic zone, पढ़हे हैं हम लोग, ठीक है, भारत का internal waters, पाकिस्ता साथ भारत, land और समुद्री सीमा दोनों लगाता है, तो इसमें हम कैसे eliminate करेंगे, इस question को, इस question को हम ऐसे eliminate करेंगे, कि पाकिस्तान है यहाँ पर, ठीक है, मालदीव्स के साथ हम land border नहीं लगाते हैं, तो मालदीव्स नहीं होगा, श्रुलंका के साथ भी हम maritime border लगाते हैं, land border नहीं लगाते हैं, तो श्रुलंका नहीं होगा, म्यानमार के साथ हम land border लगाते हैं, बंगलदेश के साथ भी हम land border लगाते हैं, तो option number two और two तो नहीं होगा, ठीक है, तो कहीं पर भी नहीं होगा, अगर हम बस मालदीव्स को छांट देंगे, तो answer हमारा आ जाएगा, आप सभी का answer सही है, क्योंकि हम देख रहे हैं, कमेंट में सब को ही सही बता रहे हैं, वसीम, सोनम, दिशा, आपका answer विल्कुल सही है, ठीक है, चलिए, टॉप पे, आप लोग का answer, इसलिए तीन ही नाम लिए, यहाँ पे देखो, अभी भी अगर किसी को confusion है, तो ध्यान से देख होगा, और भारत का भी 200 nautical miles, जो है exclusive economic zone होगा, तो दोनों का exclusive economic zone है, वो टकडा जाता है, तो यहाँ पे यह land border और maritime border दोनों है, माल्दीफ में भी land border नहीं है, सिर्फ maritime border है, श्रिलंका आइलेंड है, land border नहीं है, सिर्फ maritime border है, बांगलादेश, land और maritime दोनों है, मैयानमार जो सिर्फ land border है, तो यह सारा question भी, अब land border वाला जमाना चला गया, अभी भी confusion है, class 9 geography, chapter number 1, इंडिया में आपको पता होना चाहिए, इंडिया का area कितना है, इंडिया की लंबाई कितनी है, इंडिया की चोड़ाई कितनी है, इंडिया का सबसे north point, इंद्रा कोल है, यहाँ पे आ knowledge is, आपको knowledge पता होना चाहिए, इवन बिहार का भी आपको पता होना चाहिए, बिहार का area कितना है, बिहार का latitude कितना है, longitude कितना है, लंबाई कितनी है, चोड़ाई कितनी है, गंगा नदी कितने district से cross करती है, पटना को कितना district border करता है, यह सारे questions आपके exam में आते हैं, ठीक उसे नीजमें हैंगे को सामूइन य। और मियां सबसcket्खाय how to accomplish क्लास रोज सुभे 8 लग तो कलास रोज सुभे 8 बजा होती है मंड़े से लेकि फ्राइडे तक तो आप देखो कोई आइलंड हां सम्रीन कोई बात नहीं आप सही दे रहें आपका नाम देख पोकोज आइललेड और यह जो आपका को समोई इलेंड है यह वायनमर में नहीं है यह आपका Thailand में है तो यहां पर आप देखेगा सारी गलत है है ना तो यहां पर आप देखो Cocos Australia में हो गया Kapiti आपका New Zealand में हुआ और Thailand में आपका Koh Samui है ठीक है? Australia का Cocos Island जिसको हम Keeling Island भी कहते हैं फिर से हम बतादे यह news में है क्योंकि India का military aircraft यहां पे गया है और हम लोग अपने इंटर ऑपरेबिलिटी को बढ़ावा देने के लिए पर्थ यहां पे एक शहर है पर्थ आपने नाम सुना होगा पर्थ से 30,000 किलोमेटर दूर यहां पे कोकोज आइलेंड है और भारत ने अपने एरक्राफ्ट यहां पे लैंड किये हैं कपीती कोस्ट आपका न्यूजलेंड में है ठीक है और कूस समुई कूसमुई जो है यह आपका हो जाएगा कहां पे थाइलेंड में तो इसका आंसर कितने बच् सही है पताया हुआ था ना कि तो समुई जो है वो थाइलेंड में है थोड़ा सा तारीफ क्या करते हैं तुम लोग सीधा गलत करने लगते हूं very good चलिए next question फिर से आपका mapping का है पोल स्टार्ट हो चुका है आप से पूछा जा रहा है कि Central Africa Republic C.A.R. यह कौन-कौन से देश के साथ बॉर्डर लगाता है अब कली अम यूपे ऐसे का question देख रहे तो उसमें पूछा जा रहा था कि कॉंगो नदी बहती है और कौन-कौन से कंट्री से कॉंगो नदी बहती है और उसमें भी आपके options थें यही options थें कैमरून सुडान चार्ड यही सारे options थे Central African Republic भी था तो सौन अमगर्टी हो जासारहा हो गया बंगुई इसका कापितल है कॉंगो है यहां अहाँ है यह इसका जंडा हो गया जिसमें ब्लू है वाइट है ग्रीन है यलो है रेड है और भी कलर दाल देता पता नहीं कौन डिजाइन के इसमें आपको ठीक है तो यहां पर हम देखेंगे आपकेंजनल शती है यहां पर आपके ट्राइबल्स लिखें हूए ठीक है फादरी आया है एक्या गालद कर्णा है और बताने हैं गलत है क्या लिखा हुआ है याँ पे कौन सा not correctly matched है ठीक है कौन सा not correctly matched है ओके गाईज तो पादरी ट्राइब जो है वो अपना जमु किश्मीर में है बिल्कुल बात सही है यही recently news में रहा है है ना आका tribe मनिपूर का tribe नहीं है मनिपूर का tribe है नागा और कुकी और मनिपूर का community है मेटी community आका tribe अरुनाचल प्रदेश का tribe है बिढ़ोर tribe आपका बिहार का है ठीक है तो option कौन सा सही हो जाएगा सी हो जाएगा आपका option करेक्ट और यहां पर आप देखोगे तो सेंसस के एकॉर्डिंग पाद्री ट्राइब न्यूस में रहा है जिसके तहट बोला गया है कि यहां पर 21,448 मेरा हिंदी वाला काउंटिंग का अगरबर है तो 448 बोलेंगे ना 488 देखे पता हमको तो 83.6 परसेंट इसमें हिंदु है 9.5 परसेंट इसमें बुद्धिस्ट है 6.8 परसेंट इसमें मुस्लिम है और गावर्मेंट ने अभी एक बिल्स लेके आए है गावर्मेंट जिसमें कहा गया है कि जमुन किश्मीर में जो जो में रहते हैं जमुन किश्मीर के ठीक है तो यहां पर आपका सी करेक्ट है तो सी में 66 बचे सही है मुस्कान वसीम शिप्रा प्रयांशू रजत आपका आंसर बिल्कुल सही है यहां पर हम देख सकते हैं इस सबग के ट्राइब्स चलिए नेक्स क्वेशन आपका बायो डाइ बायो डाइवरसिटिवाइक लिज़ी औ के सक्षोन 37 में यहां पे लोकल बॉडी से कंसर्ट करके कोई भी सेट गावर्मेंट किसी भी जगा Go वो Biodiversity Heritage Site घोशत कर सकता है, पूछा जा रहा है कि इसको start किया गया था इस Act के तहट, 2007 में नलूर जहां पे इमली के बगीचे थे, ठीक है, तामरींद, टामरेंड जिसको कहते हैं, इमली को कहते हैं, ग्रोव है, ये क्या Bengaluru-Karnatica में पहला, देश का पहला BHS है, Biodiversity Heritage Site है, और वो सिफ वही वही प्रेजन्ट है, इसलिए हम इसको Biodiversity Heritage Site डेकलेर कर रहे हैं, तीनों में कौनसे स्टेटमेंट सही हैं, आप से पूछा जा रहे हैं, तीनों ही स्टेटमेंट सही हैं, तो all of the three statements are correct, यहाँ पे मुसकान, वसीम, सोनम, गाथा, आपका आंसर बिल्कुल रहा है अभी, वेरी गुड, मुहमद अंसारी जी, अर्ध, अकांग्शा, स्निहा, अब्दुल, आप लोग भी आंसर बिल्कुल सही से दे रहे हैं, एक्सिलेंट, तो यहाँ पे आप देखोगे Biodiversity Heritage Site, इसके बारे में हमने क्या समझा कि Section 37 में अगर हम देखेंगे Biodiversity Act 2002 को तो इसके तहत हम किसी भी जगा को Biodiversity Heritage Site घोशत कर सकते हैं, इसमें Union Government नहीं, State Government involved है, State Government इसको घोशत करेगी Local Body के साथ, एक बार discussion करने के बाद, और साथ ही साथ देश का जो पहला Biodiversity Heritage Site है, वो 2007 में Bangaludu के पास नलूर जगा है, जहां पर Imli, Imli के groves थे और इसको हमने 2007 में पहला Biodiversity Heritage Site घोशत किया, कोई आसा स्पीशी जो endemic है, endemic का मतलब होता है, कि सिर्फ वहीं वहीं है, जैसे कि Gir National Forest, Asiatic Lines भारत में सिर्फ वहीं है, तो endemic स्पीशी है, तो इसलिए हम उसको घोशत कर सकते हैं, Biodiversity Heritage Site, very good, चलिगा next, यहां पर हम देखेंगे, और अभी news में क यहां, औरीसा की Government कह रही है, कि हम इसको Biodiversity Heritage Site घोशत करेंगे, औरीसा में कभी भी किसी Site के बारे में पढ़ना होगा, तो जो सबसे जाला news में राता है, वो है, औरीसा का Rishikula Islands, जो की गड़ी माथा बीच पे है, ठीक है, औरीसा का Rishikula Islands, यह कहां पे है, गड़ी माथा ब Turtles, Olive Redlay Turtles, Olive Redlay Turtles, बहुत चोटे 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 Turtles होते हैं, यह कछुए आते हैं, और सारे कछुए जो है, मादा आती है, इसमें बहुत सारी और अंडा दे देती हैं, ठीक है, यहीं पे, इसी Island के पास, और इस Process को हम अड़ी बादा भी कहते हैं, ठीक है, तो इसको आप या statement सही है, next question हमारे सामने है, और poll आपका start हो चुका है, IPCC के बारे में है, बहुत सारा ऐसा topic है, जो हमको पहले tough लगते थे, और अब आप लोग सही सही answer दे रहे हैं, excellent, चले तो देखेगा, IPCC यानि की Intergovernmental Panel on Climate Change, पूछा जा रहा है कि क्या ये 1988 में WMO, यानि की World Metrological Organization, द्वा setup किया था, IPCC में क्या 195 countries involved हैं, दो statement आपके सामने हैं, दोनों statement आपके क्या है, correct है, ठीक है, तो option number C हो जाएगा इसमें, और मुसकान, सोना, वसीम, गाथा, बस यही लोग पढ़ रहे हैं, बाकी लोग पिटाने के काम कर रहे हैं, करन सुनील, टोटल गेमिंग, नीधी, यहां पर देखें, दोनों ही statement सही हैं, ठीक है, तो यहां पर IPCC 1988 का है, WMO World Metrological Organization और United Nation Environment Program ने इसको बनाया है, 195 इसमें देश हैं, और यह आपका हो जाएगा IPCC, ठीक है, चले, इसके बारे में हम लोगों ने अल्रेडी डिटेल में पढ़ रखा है, GI Tag पे सवाल है, पूछा आ रहे हैं कि जलेश सर धातु िखुल है, क्या कर्नाटीका का, गानाटका में गनाटीका है, यह ने कि घुल है, यानि कि मेतल से आकार के आप भूडु बना दिए या घंटी, बना दीर मंदर में घंटी होता है, तो इस तरह कि है आपने बहुत सारे टीज बना दिए क्या करनाट का में है जालेसर यह जगा है मंन कूडाड मंकूडाड अम क्या ये आं बिहार का आम है इसको GIA attendees और ॉपी कलपी बिस जगा है क्या यहां पे हांग से बने हुए पेपर हस्त निर्मित कागल्थ क्या यह उत्तरप्रदेश का है ठीक तो 1 और 2 आपका गलत है not correct पूछा गया है option number A आपका सही हो जाएगा ठीक है 50% बच्चे बाकी गलती कर दिया ओके यहाँ पर total gaming दिवांचु गाथा सोनम का अंसर सही है यहाँ पर not correct पूछा गया था ना सुमिलत नहीं है सुमिलत नहीं है पूछा गया था यह देखिया आपके यह धातु शिल्फ हो गया यह handmade कल्पी का हो गया और यह आम है जो कि गोगा का आम है इसको GI tag मिला है अभी recently next हम देखेंगे justice rohini committee काफी बार इसको भी हम लोगों ने discuss कर रखा है कि justice rohini committee news में रहा है आपको बताना है justice rohini committee किस चीज से related है हिंदी की तरफ से हट जाएं ठीक है स्वारी तो यहाँ पर आप देखेगा नयाय मूर्ति जी जस रोहिनी के अध्धक्षता वाला आयोग गठित किया गया है आपको बताना है कि यह किस चीज से related है सारे लोग सही बता रहे है कि OBC का हमको sub-categorization करना है इससे related है तो यह justice rohini committee है और यहाँ पर OBC categorization के बारे में बात है आपका answer बिल्कुल टॉप पे चल रहा है कुसुम, प्रधान मंतरी कुसुम तो कुसुम का full form बताओ जल्दी से इसमें गलती नहीं करना प्रधान मंतरी कुसुम किस चीज के लिए है तो हम चाहते हैं कि किसानों को हम क्या दे किसानों को हम उड़ जा दे कैसी उड़ जा दे साफ सुतरी उड़ जा दे और हमारे देश में सबसे ज़्यादा किसान जो है इवं उत्थान महा भ्यान है ना तो हम इनका उत्थान कर देंगे तो यहां पर आप देखेगा थर्टी अरे क्यों गड़बर हुआ है इसमें अच्छा खेती वाले लोग जो है वो ज्यादा अंसर दे रहे खेती तो है नहीं इसमें खेती तो ऐसा ही गलत हो जाएगा उसके ब देवांशू नीधी प्रीतम करन दीपक सुनील गाथा आपका ही आंसर बस सही है चलिए तो यह हो गया आपका प्रधान मंतरी किसान उर्जा सुरक्षा एवं उत्थान महाभ्यान मिनिस्ट्री ओफ मिनिस्ट्री आप देखें यहां पही ना फार्मर वाला मिनिस्ट्री नह रहा है कि यांग यांग सांसु क्वी यह कहां की है मैं आनमार की है इनको इनका इनके देश में मिलिटरी कूप हुआ इनको मिलिटरी कूप के बाद नाम नहीं आ रहा है अच्छा तो आप देखें मिलिटरी कूप के बाद क्या हुआ इनका कि इनको जेल में डाल दिया गया लेकिन अब ना इनके पांच गुना को माफ किया गया है और ये काम कब हुआ तो बुद्धिस्ट का एक बहुत बड़ा फेस्टिवल होता है जिसको ध कर दो स्वॉरव का नाम भी आ रहा है देखो फ्रीतम अनिमेश तनु सभी का नाम आ रहा है छलिए नेक्स वैस्टन यहाँ पे देखो कि UNESCO रिपोर्ट हैलाइट्स क्या कह रहा है UNESCO रिपोर्ट की वेनस वेनस को वेनस कहा दें बहुत सथ दूदर जगा है वेनस इतली में ह को यह बताइए युनुसको की रिपोर्ट के की रिपोर्ट वैनिस को खत्रे के पड़े विश्व धरो हर स्थलो की सूची में शामिल करने की शिफारिश करने के कारणों के रूप में किन जोखिमों पर प्रकास डालती है तो जोखिम क्या है इसमें प्रॉब्लम क्या है अत्य चलेंगे यह वैने सुंदर जगह है इटली में याद रखना प्लीज एड्रियाटिक सी है यहाँ पर यॉनियन सी है ऑर यह मेडिटेरियन साथ लगाती यह जो की बहुत बड़ी सी यहाँ यहाँ पर कोस्ट लगा रही है इटली एक peninsula है क्योंकि तीनों साइड से यह से ढखी हुई है और एक साइट से लांड है इटली का कैपिटल रोम है ना तारे लोग जाएंगे इटली में सरकारी नौकरी लगने के बाद आसा आप लोग सोच रहे हैं पर नौकरी लगने के बाद काम बहुत बढ़ जाएगा पर नहीं जा पाओ गए प्रोजेक्ट के लिए है टाइगर अपेंडिक्स वन में आता है साइट्स के कन्वेंशन और इंटरनाशनल ट्रेड इन इंडेंजर्ट स्पीशिज ओफ वाइल फॉना एंड फ्लॉरा साइट्स तो आप बताईए कि प्रोजेक्ट टाइगर के बारे में कौन सा स्टेट्मेंट सही है सब पढ़ाया हुआ है कि साइट्स में अपेंडिक्स वन में आएगा आयू सी एन में इंडेंजर्ट स्पीशिज में आएगा वाइल लाइफ प्रोजेक्ट टाइगर को लांच किया था दूनों स्टेट्मेंट सही है और यहां पे दिवान्शू प्यान्शू मुसकान मुसकान नू बोलने वाले था भी हम ठीक है मुहमद अंसारी सबका आंसर बिल्कुल सही है वेरी गुड लेकिन अभी भी प्रॉब्लम पता ही क्या है सो से जादा बच्चे लाइव है और आंसर मुझे मिल रहा है कितना सिर्फ 35 लोगों का ऐसा क्यों है गाइस सारे लोग आ देख रहे हैं तुम लोगों ना ऐसे रटा जाते हो यह होता है फिर थोड़ा सा इधर से उदर होगा फिर गड़बर कर दोगे पहले को ध्यान से पढ़ो नेक्स साटेड़े से नाम हम हर क्वेशन में कुछ ना कुछ चेंज करके लाएंगे ट्विस्ट देखे state of climate in Asia 2022 का report आया है जिसमें कहा गया है कि 2013 से 2022 तक हमारा जो global average sea level है वो 4.6 mm per year बढ़ चुका यानि कि पानी का जो स्तर है वो 4.6 mm हर साल बढ़ते जा रहा है और Barents Sea, Barents Sea कहां पे है? Arctic Sea के जस्ट नीचे है ठीके यहां पे बोला जा रहा है कि भाई यह जो जगा है ना यह hotspot वन गया है क्यों? क्योंकि यहां पे global warming 5-7 गुना जादा होड़ा है, दुनिया भर में जितना भी global warming होड़ा है यहां पे इस पाथ से 7 गुना जादा होड़ा है, दोनो इस statement आपके सही है, यह report काफी Khतरनाक है क्योगि कहता है कि Asia में पूरे दुनिया का 3 गुना करन हीना प्रितम दीपक बैड़ बॉय का भी आंसर आया है अच्छा ठीक है तो सभी लोग नितीश आपका भी आंसर आ गया है वेरी गुड यहां पर देख लीजिए इस रिपोर्ट के बारे में हम लोगों ने अल्रेडी पढ़ रखाए नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है पोल स्टार्ट हो चुका है पोल पूछ रहा है कि बीवाकू मिलेनियम फ्रेमवर्क यह न्यूज में रहा है बीवाकू मिलेनियम फ्रेमवर्क किस चीज से रिलेटेड है क्या यह विकलांग व्यक्तियों से रिलेटेड है क्यानेडा में प्रवासियों की नागरिकता प् भ्यान से रिलेटेड है या मानवधिकार से रिलेटेड है तो यह जो है परसन विफ डिसेबिलिटी से रिलेटेड है वी वाकू के बारे में हम लोगों ने पढ़ रखा है और इसका आंसर हो जाएगा यहां पर आप देखोगे उसकान सोनम यह लोग तुम्हों कुछ वह लग पाथा रजत उसी बाद नीधी श्रेया योगेश करन ठीक है टॉप 10 स्टुटेंट और लास्ट में जो बच्चा बता रही है वह रागिनी एक बच्चे का नाम बर्लिन भी है अच्छा और टोक्यों भी है यहां पर मनी हाइस चल रहा है विवाकू ठीक है नेक्स क्वेशन हम देखेंगे नेक्स क्वेशन आपसे पूछा जा रहा है सोहीनी सिनहा के बारे में सोहीनी सिनहा यह FBI एजेंट बन चुकी है FBI ऐसे हुआ होगा इनके साथ यह बच्च्पन है बहुत सारे ऐसे मूवीज देखियोंगी टॉम क्रूस का उसमें FBI होगा बहुत सारा और यह इस तो ऐसे एक्जाम क्वेशन पर लेके खड़िये कि जैसे ही आप ग्रैजुएट होंगे बीपीएसे बोलेगा अरे तुम्हारा ही तो इंतजार था उंको तुम्हारा तो तुम्हारा तो तुरंट निकल जाएगा और तुम टॉप करके इदम बीपीएसे में बन जाओग और यह सौर्ट लेक सिटी उताहा में है ठीक है सोनम गाथा योगेश आपका आंसर बिल्कुल सही है नेक्स्ट क्वेशन आपके सामने है नेक्स्ट क्वेशन आपसे पूछा जा रहा है कि जीस्टी का 28% है तो यह देखो यह क्वेशन सिंपल है एक औक्टूबर से शुरू होगा इसको हम पहले ही बता देते हैं फिर ITR कितना फाइल हुआ है 6.77 करोड़ ITR फाइल हुआ है पिछले साल 5.83 करोड़ ITR था ठीक है इंकम टैक्स रिटर्र नेक्स हम देखेंगे कि इस बार जो माइन और मिनरल बिल आया है वो इसलिए है ताकि प्राइवेट सेक्टर को भी भागी दाड़ी दी जा सके अब हम खनन में जो हैं भागी दाड़ी इनको भी बढ़ाने वाले हैं चलिए इस क्वेश्चन का आंसर दीजे आपका कमेंट सेक्ष्ट आपका पोल ओन हो चुका है है ठीक है क्वेश्चन आप से पूछा जा रहा है टाइगर पर ही है क्वेश्चन क्या सबसे जारा टाइगर करनाटिका में हैं दूसरा स्टेट्मेंट है कि सेंट्रल इंडिया शिवालिक और गैंगेटिक प्रेंड में ने का पॉपलेक्शन बढ़ चुका है तो यहां आप जानते ह हैं कि सबसे ज़्यादा टाइगर जो हैं वो करनाटिका में नहीं है उत्राखंड में हैं फॉर्स स्टेट्मेंट गलत हो जाएगा गलत पूछा जा रहा है आप से और यहां पे आप लोग थोड़ा सा गड़बर कर दिया हैं अब तुम लोग प्रीवेस क्वेशन दे रहे हो वो देना बंद करो अब पोल पोल के कौशिण कांसर दो जिएस्टी कांसल पे कौशन है पहला पूछा जारहे है कि आर्टिकल टूसेवंटीन आइज A1 के तहट President इसको set up करते हैं, दूसरा है Finance Minister, Minister of State and Finance और जितने भी State के Finance Minister होते हैं, वो यहाँ पर participate करते हैं, ठीक है, तो यह तीन statement आपके सामने है, पोल हम start कर दिये हैं, इसका answer आप बताएगा, correct पूछा गया है, कौन सा statement correct है, कौन सा statement साही है, और प्लीज 100 जितने भी बच्चे आप देख रहे हैं, आप सारे लोग इस question का answer देने का कोशिश कीजिए, साही होगा या गलत होगा, answer देने का कोशिश कीजिए पहले, ठीक है, तो आर्टिकल नमबर 279, एक वन, एक वन में आप से पूछा जा रहा है, कि क्या precedent इसको set up करते हैं, और next है, finance minister, chairperson और union minister of finance, ठीक है, यह centers के होते हैं, और हर state, कि जो minister in charge होते हैं, ठीक है, वो इसमें participate करते हैं, तो यहाँ पर आप देखेगा, तीनों ही statement आपका correct है, यहाँ पर all three हो जाएगा, सम्रीन, राज, रागनी, करन, आप सभी का अंसर बिलकुल top पे आया है, next question, GST council पर हो गया, 54th GST council इसको याद रखेगा, please, time of the day, time of the day tariff system option, ठीक है, time of the day tariff system क्यों शुरू हुआ है, क्या कहा जा रहा है, कि दिन के समय में 10-20% कम tariff लगेगा, रात के समय में 10-20% जाला tariff लगेगा, किस चीज की यहाँ पर बात हो ड़ी है, क्या यहाँ पर वैश्विक, वैबार की बात हो ड़ी है, बिजली की खपत की बात हो ड़ी है, पड्याय वरन प्रभाओ, आकलन की बात हो ड़ी है, या नन अवदा अवफ की बात हो ड़ी है, तो यहाँ पर आप जानते हैं सभी लोग, कि आंसर क्या हो जाएगा, इसका, electricity consumption, ठीक है, तो इसके tariffs को change करने की बात हो ड़ी है, और यह अगले साल से change होने वाला है, मुसकान, वसीम, करन आपका answer टॉप पे है, और नीचे से, अर्सी, सुनील, शिप्रा आपका भी answer टॉप पे, very good, next question हम देखेंगे, इसको बताईए, ठीक है, यहाँ पे पोल स्टार्ट हो गया है, यह scheme से related question है, scheme में आपसे सौभाग्य scheme, जहाँ पे मैंने आपको सहज, बिजली, हर घर बताया हुआ है, प्रिधान मंतरी, स्वनी धी, street vendor, ठीक है, और नई रोशनी, नई रोशनी scheme के बारे में आपसे पूछा जा रहा है, कौन सा आपका match सही है, यानि कि scheme और मंतराले दोनों यहाँ पे लिखे हुए है, क्या स्वाभाग्य ministry of power के अंदर आता है, क्या स्वनी धी जो है, वो ministry of social justice and empowerment के अंदर आता है, क्या नई रोशनी जो है, वो women and child development के अंदर आता है, नई रोशनी जो है, यह minority affairs का है, है न, तो यहाँ पे आपको पता है कि answer क्या हो जाएगा, सिफ पहला वारा सही है, क्योंकि स्वानी धी जो है, यह किस के अंदर आ जाएगा, यह ministry of housing and urban affairs, जहाँ पे हम street vendors को loan देने वाले हैं, और नई रोशनी देखेगा, minority women के लिए हैं, ठीक है, यहाँ पे आप देख सकते हैं, तो answer क्या हो जाएगा, यह हो जाएगा, सिफ पहला सही है, यहाँ पे तुम लोग गरबर कर दियो, शुभू चौधरी का answer सबसे पहले आया है, वसकार है, और तनु सिंग राजपूत है, आप सभी का answer सही है, प्रकाश है, आरेन है, भारती है, निधी है, करन है, अमन है, आप लोग का भी answer सही आया है, ठीक है, मन्रेगा के बारे में question है, मन्रेगा भी important topic है, प्लीज, इसको ध्यान से देखेगा, मन्रेगा के बारे में पहला सवाल है, कि क्या यहाँ पे 100 दिन का रोजगार मिलता है, ठीक है, और अगर आपने apply किया है, और 15 दिन के अंदर अंदर आपको रोजगार नहीं मिला है, तो आपको बिरोजगारी भगता दिया जाएगा, मन्रेगा को 2005 में launch किया गया था, महात्मा गांदी national ruler employment guarantee scheme, दोनों statement में बताएगे कौन सा statement सही है, तो दोनों स्टेटमेंट आपके सही हो जाएगे, है ना, option number C आपका answer हो जाएगा, जहाँ पे 100 दिन का रोजगार और अगर अप्लाई करने के 15 दिन के अंदर अंदर रोजगार नहीं मिलता है, तो बिरोजगारी भगता दिया जाएगा, सोनम, हसन और मुसकान जो है, इनको gold medal मिला है फिर से, very good, बर्लेन, दीपक, हीना, आडेन, आपका नाम है, दाओलू, अमन, रजट, आप सभी का answer सही है, very good, ठीक है, मन्रेगा का आपको पता चल गया, जैस्टी काउंसल का अभी एक topic था ना, यहाँ पे, ठीक है, मन्रेगा हो गया, अच्छा topic जैस्टी काउंसल है, यहाँ पे एक question है, ठीक है, यह आपका census से related question है, ध्यान से answer दीजएगा, census से related question का, मुझे लगता है, अब लास्ट ही है, अभी है, और question, ठीक है, तो census से related question है, यह आप से पूछा जा रहा है, क्या यह article 246 में है, क्या यह concurrent subject है, और दूसरा पूछा जा रहे है कि कास census 1931 में करवाया था, हमने आख़ी last, तो देखे, अब इसमें कोई बच्छा गलती करे है, उसको वो पिटाएगा, तो सही answer जो है, देखे, concurrent list में बिल्कुल ने है, union list में हम बहुत बार बता चुके हैं, और last census जो है, 31 का था, अभी भी देखो, तुम लोग दोनों कौन बोर रहे है, 38% स्टूडेंट गलती बता रहे है, अभी भी जिसको थोड़ा भी confidence की कमी है, प्लीज आप Monday से लेके Friday तक रोज सुभे आठ बजे, ये current affairs की class कीजे, आपके लिए बहुत बहुत important है और जरूरी है, आप अगर अभी SSC या group railway, group D exam के बारे में भी सोच रहे हैं, तो उसमें भी statement based questions हैं, इस बात को पहले सुन लो ध्यान से, SSC का exam अभी conduct करवाया गया है, उसमें भी statement based questions हैं, तो तुम BPSC के exam में तो और statement based आएंगे, UPSC में अलग ही level आएगा, तो तुम ready रहोगे ना, competition किस type का चला है, वो one liner, रटम और टिकम वाला system चला गया है, तो दीजिए, पारा हाई कर दोगे तुम लोग में रोहीनी commission already हो चुक है, सब categorization पहें, पैसा act के बारे में सवाल है, यह आप बताईए, पंचायत के बारे में आप सभी को पुड़ा कथन पता है, 73rd constitutional amendment 1992 से शुडू हुआ, 1993 में लागू हुआ है, पहले भी national extension service था हमारे पास 1950, 1900, यह साल बताईए तो नागौर राजस्थान में पहला पंचायत हुआ था, 2nd October, इसमें भी बच्चे confuse करते हैं, साल में, which year? पैसा उस जगा के लिए है, जिसको हम जहां पर exactly वो modulation नहीं ला सकते हैं, पंचायत का उसमें हमको कुछ modification करना पड़ेगा, कुछ change करना पड़ेगा, ठीक है? तो पंचायत का जो provision है, वो 9 में है यह, ठीक है? और हम democracy को foster करने के लिए पैसा की बात करते हैं, दोनों ही statement सही है, 25% बच्चे मुसकान, प्रयांशू, टोटल गेमिंग, गाथा, रजट, दिवांशू, निधी, सम्रीन, आपका अंसर सही है, दोनों statement सही है, ठीक है? येस, आर्टिकल 370 सभी को बता है, जमुएन किश्मीर के लिए हैं, और यह हो गया आज का आपका last question, यहाँ पे हम सब का नाम देखेंगे, जिन्होंने सही बताया है, पोल स्टार्ट हो चुका है, आदी पेरुकू, यह festival होता है, केरला, करनाटका, तलंगना और तमिल नादू पढ़ाया हुआ है, festivals पूछे जाते हैं, examination, this is the last question for today, अभी भी A और D में तुमको confusion है, केरलाओ तमिल नादू का confusion, तुम लोग मत complete करना है इस exam के पहले, तमिल नादू का है, अठारवा दिन है, आदी महिना है और तमिल मंत का महिना है, चीक है, तो option number D हो जाएगा very good, सिफ सोनम, नीधी, सौडव और करन का answer सही है, जादा दर बच्चों ने केरला कहा है, excellent, very good, guys, देखो, आज, आज पहला Saturday है, यह first weekend है, August का, है ना, तो पहले weekend को बहुत strategic तरीके साब को use करना है, weekends are very important, आपकी classes कम होती है, चाहे आप batches में enrolled हो, या YouTube पे regular classes जो होती है, त तो आपने क्या करना है, प्लीज आप थोड़ा सा strategic तरीके सा weekend को use कीजएगा, आपको जो भी top, जैसे कि history है, science है, बिहार special है, सबसे जाब question इससे आते हैं, आप क्या करें, कि आप तीनों का एक एक test लगाएं, और test को analyze करें, ठीके, और test को analyze करने के बाद आपको पता चल ज Sunday यही important है, अब हम आपको answer writing नहीं दे रहे हैं, लेकिन आपको ये काम करना पड़ेगा, अगर आपको अभी भी नहीं पता है, देखो, quality अगर कोई बच्छा पढ़ रहा है, तो quality के topics हम बता देते हैं, quality का आपको शायद कल class भी मिल जाएगा, जिसमें हम 48th BPSC से लेके 68 BPSC तक जितने भी questions हैं, उसको हम discuss कर रहे हैं, तो बहुत 10 बजे की class होगी, हम आपको share कर देंगे link, ठीक है, यहाँ पर आपको parliament, president, fundamental right, preamble, हैना, और पंचायत, इतना topic आप कर लीजेगा, तो आपका maximum 10 question आते हैं, quality के, आपके 8 questions तक सही हो जाएंगे, 8 questions तक आपके सही हो है, फिर आपका revolt 1857 का, गांधियन era important है, कोई tribal revolt हुआ है, तो वो बहुत जरूरी पढ़ लीजेगा, क्योंकि बिहार, पहले जहारकन जो है, बिहार का part था, संथाल revolt, कोल revolt, मुंडा revolt, यह सारे questions आते हैं, हैना, उसके बाद आप देखेंगे, कि आपका science, science में biology पे थोड़ा important ध्यान दीजेगा, science में जाला कुछ नहीं करना है, सिर्फ आपको 8, 9 और 10 के NCRTs को पढ़ना है, ठीक है, और बिहार special, तो बिहार special के लिए हम बता दे आपको, कि आज 10 बजे 10 a.m, वरुन सर एक series लेकर आ रहे हैं, जिसमें 48 BPSC से लेकर, 68 BPSC तक जितने भी questions आपके बिह बिहार special में पूछे के हैं, लाइफ सर उसको discuss करेंगे, आप प्लीज उसको एक बार देख लिजे, बिहार special के जादा-ज़र doubt आपके clear हो जाएंगे, कहां से question आएगा, कैसा question आएगा, census से क्या पढ़ना है, या बिहार का जो economic survey है, उससे क्या पढ़ना है, budget से क्या पढ़न है, forest report में क्या पढ़ना है, या news headlines में आपको क्या-क्या cover करना है, ठीक है, तो आज 10 बचे बिहार special का complete previous year question है, 20 BPSC के papers में जो चीजे भी आ गई है, आई हुई है, वो आपकी यहां पर discuss होने वाली है, right, so thank you for the session, all the very best, और हां मुसकान से सब party मांग रहे हैं, बहुत बढ़ झाल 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